तो चलिए एक बार फिर से आपके स्वागत के साथ Gujarat Road Safety Policy की शुरुआत करते हैं। सबसे अच्छी बात जो कही गई वो कहा गया कि जो काउंसिल है ना, ये बड़ी ही डीप कंसर्न है एक्सीडेंट को लेके। देखिए वर्डिंग देखिए आप, बहुत डीप कंसर्न है, मतलब भाई हम बहुत कंसर्न है इस मैटर को लेके कि एक्सीडेंट हो रहे हैं जो कि नहीं होने चाहिए। अब आप सोच के देखो कि जब हम इतना कंसर्न है रोड एक्सीडेंट को लेके और आजादी मिलती है दो उन्नीस सौ सैंतालीस में और हमारी पॉलिसी आती है 2017 में, मतलब इस गैप से ही पता चल रहा है कि हम रोड एक्सीडेंट को लेके कितना कंसर्न है। पर वर्डिंग में क्या है, लिखने में क्या ही जाता है, लिखो अच्छी अच्छी बातें। तो सरकारों ने लिख दिया, हर सरकार ने लिखा, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी लिखा। मतलब 70 साल बाद जगते हैं और कहते हैं हम बहुत कंसर्न हैं, मतलब क्या गजब का संयोग नहीं है। और government will provide the assistant to improve the quality of crash investigation, जिसकी हमारे देश में बहुत ज्यादा जरूरत है। हमारे यहाँ पे एक्सीडेंट केस को कितनी अच्छी तरीके से इन्वेस्टिगेट किया जाता है ये आपको पता है। अगर कभी आप इसमें फंसे हो तो बिल्कुल पता होगा क्या किया जाता है। जनरली एक्सीडेंट हुआ, 4 लोग 5 लोग 10 लोग घेर लेंगे, कहेंगे भैया तुम इसको दे दो, जिसका जि, अपने मर्जी से जजमेंट होता है। और हमारे यहाँ एक चीज प्री डिफाइंड है कि अगर साइकिल वाले ने पैदल चलते हुए आदमी को टक्कर मारा तो गलती हमेशा साइकिल वाले की होगी, अगर बाइक वाले ने साइकिल वाले को टक्कर मारा तो गलती हमेशा साइकिल वाले की होगी, अगर कार वाले ने बाइक वाले को टक्कर मारा तो गलती हमेशा कार वाले की होगी, अगर कार वाले को ट्रक वाले ने टक्कर मारा तो गलती हमेशा ट्रक वाले की होगी। मतलब जो बड़ी व्हीकल ले रखा है हमारे यहाँ पे प्री एज्यूम कर लिया जाता है कि गलती हमेशा उसी की भी होगी। आपने एक्सपीरियंस किया होगा, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है भाई, एक आदमी आके साइड से टक्कर मारता है, मैं गाड़ी लेके जा रहा हूं, मैं स्टेट रोड पे जा रहा हूं, रोड क्रॉस कर रहा है, वो देखने की जरूरत है उसके, अगर रेगुलेशन की भी बात करें, पर साइड से आके टक्कर मारता है, लोग इकट्ठा हो जाते हैं, आपने टक्कर मार दिया। मैंने कहा भाई देखो सीसीटीवी कैमरा कैमरा है, फॉर्चुनेटली देख लो किसकी गलती है, किसने टक्कर मारा है और किसको मारा है। पर स्टिल हमारे यहां तो प्रीज्यूम किया गया है भाई कि अगर आपने कार आपने कार आपने कार लिया हुआ है और बाइक वाले को टक्कर मारा है तो गलती आपको होगी, पैसा भी आपको देना होगा। पुलिस थाने चले जाओ, वहां पे भी क्या होगा, वो भी यही कहेगा कि भैया आप ले दे के काम खत्म करो यार, कुछ इन्वेस्टिगेशन नहीं होगा, आ, कोई केस दर्ज नहीं होगी, ले दे के काम खत्म करो। तो इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है। इससे क्या होगा, एटलीस्ट ये प्रूव होगा कि गलती किसकी है, किस तरीके से सुधारा जाए, और जो गलत होगा अगर वो पे करता है ना तभी चीजें सुधरती हैं। गलती भी उसकी, पैसे भी उसी को मिले, तो फिर कहां से चीजें सुधरेंगी।